नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम बनाएंगे Bangladesh vs Sri Lanka के बीच होने वाले ICC World Cup के मैच नंबर 38 की। देखो भाइयों, इस मैच के अंदर हाई प्रोबेबिलिटी ये लग रही है कि कुछ लो सिलेक्शन प्लेयर है जिनके ऊपर कम बंदे ध्यान देंगे, वो परफॉर्मेंस दे सकते हैं। दूसरी चीज, ये मैच खेला जाएगा Delhi के ग्राउंड के ऊपर, तो ऐसे में पिच का भी एक अहम योगदान देखने को मिल सकता है। तो अगर आपको अच्छी टीम बनानी है तो वीडियो को पूरा याद से देखिएगा। वहीं अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज यार लाइक कर दो और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो, आपको ऐसी कमाल कमाल की वीडियोज मिलती रहेगी। तो दोस्तों ये वाला मैच खेला जाएगा 6 नवंबर को दोपहर को 2 बजे। सबसे पहली बात, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में हमारे टेलीग्राम का लिंक मिलेगा। या तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर लो या पहला कमेंट चेक कर लो, वहां पे टेलीग्राम का लिंक है, उस लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल बिल्कुल फ्री में ज्वाइन कर लीजिएगा। टॉस होने के बाद जो भी सारी अपडेट आएगी वो आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। Pitch report, playing 11 teams वगैरह सब कुछ टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो दोस्तों वीडियो की स्टार्टिंग कर लेते हो। सबसे पहले हम देख लेते हैं Arun Jaitley Stadium Delhi के ग्राउंड की Pitch Report क्या रह सकती है। देखो भाइयों, इस साल वर्ल्ड कप के अंदर मैं आपको एक लाइन में बोलूँ ना, तो यहाँ की पिच काफी हद तक एक बैटिंग फ्रेंडली पिच देखने को मिली। यहाँ पे अगर हम बात करें तो इस साल वर्ल्ड कप के अंदर 4 में से 3 मैच पहले बैटिंग और एक मैच सेकंड इनिंग के अंदर बैटिंग करने वाली टीम ने जीता है और इन 4 मैचों के अंदर फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 328 रन देखने को। अब एवरेज स्कोर 328 रन है तो बैट्समैन को काफी मदद देखने को मिली है। वहीं अगर हम बात करें इन 4 मैचों में स्कोर पैटर्न की, तो 250 से 299 के बीच में स्कोर 2 बार बना है और 300 प्लस स्कोर 2 बार बना है। और हम इन 4 मैचों के रिकॉर्ड की बात करें तो इस ग्राउंड के ऊपर सबसे पहला मैच खेला गया था साउथ अफ्रीका और श्रीलंका के बीच। उस मैच में साउथ अफ्रीका ने पहले बैटिंग की, 428 रन बनाए 5 विकेट पे, श्रीलंका 326 रन बना पाई। दोनों इनिंग को मिला के बात करें तो 12 विकेट फास्ट बॉलर और 3 विकेट स्पिनर को मिले। और उस मैच में अगर हम टॉप परफॉर्मर की बात करें ना श्रीलंका की तरफ से, तो उस मैच के अंदर कुशल मेंडिस ने 76 रन बनाए, चरित असलांका ने 79 रन बनाए, दिलशान मधुशंका को 2 विकेट मिले और कसुन रंजीता ने 1 विकेट लिया और 33 रन बनाए। ये 4 थे, ये टॉप परफॉर्मर थे उस मैच के अंदर, जो पहला मैच इस ग्राउंड पे इस साल वर्ल्ड कप का खेला गया था। उसके बाद इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच खेला गया था अफगानिस्तान इंडिया का, वो मैच इंडिया की टीम 8 विकेट से जीत गई। दोनों इनिंग को मिला के बात करें तो 7 विकेट फास्ट बॉलर और 3 विकेट स्पिनर को मिले। उसके बाद एक मैच अफगानिस्तान इंग्लैंड के बीच खेला गया था, वो मैच अफगानिस्तान की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए 69 रनों से जीत लिया था। दोनों इनिंग को मिला के बात करें तो 5 विकेट फास्ट बॉलर और 13 विकेट स्पिनर को मिले। और लास्ट मैच जिस ग्राउंड पे खेला गया था वो खेला गया था ऑस्ट्रेलिया और नीदरलैंड का। ऑस्ट्रेलिया ने 399 रन बनाए 8 विकेट पे, नीदरलैंड 90 रन बना के ऑल आउट हो गई। ऑस्ट्रेलिया ने 309 रनों से मैच जीता। दोनों इनिंग को मिला के बात करें तो 11 विकेट फास्ट बॉलर और 6 विकेट स्पिनर को मिले। एक और सिंपल सी बात है, अब तक हमें क्या देखने को मिला, एक इंडिया वाला मैच था जो चेज हुआ था। बाकी मैचों के अंदर क्या हुआ, पहले बैटिंग करने वाली टीम ने हाई स्कोरिंग खड़ा कर दिया, उसके बाद जो सेकंड इनिंग के अंदर टीम बैटिंग करने आई ना, वो प्रेशर में आउट हो गई। बस यही हमें देखने को।
अगर हम इन चार मैचों की बात करें तो यहाँ पे टोटल तिरसठ विकेट गिरे हैं, जिसमें से 25 विकेट स्पिनर को मिले हैं और 35 विकेट फास्ट बॉलर को मिले। अब हमें यहाँ से एक चीज और देखने को मिल रही है, अगर श्रीलंका पहले बैटिंग करती है तो एक्सपेक्ट कर सकते हैं हाई स्कोरिंग मैच जाएगा, लेकिन अगर बांग्लादेश पहले बैटिंग करती है फिर एवरेज स्कोरिंग मैच देखने को मिल सकता है, दो सत्तर दो सौ अस्सी के आसपास आपको रन देखने को मिल सकते हैं। ऐसे में श्रीलंका की टीम सेकंड इनिंग में बैटिंग करते हुए चेज भी कर सकती है। एक बार फिर से अगर सारी चीजें समराइज करूं तो काफी हद तक बैटिंग फ्रेंडली पिच देखी गई है वर्ल्ड कप के मैचेस के अंदर, बैट्समैन को काफी मदद मिलती है, फास्ट बॉलर भी क्रूशियल रोल प्ले कर सकते हैं। सेकंड इनिंग के अंदर यहाँ पे ड्यू भी आ जाती है, तो ये देखने वाली बात होगी कि टॉस जीतने वाली टीम बैटिंग करती है या बॉलिंग करती है। बाकी टॉस होने के बाद जो भी फाइनल Pitch Report आएगी ना ब्रॉडकास्टर की तरफ से, वो मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में आपको लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल याद से ज्वाइन कर लीजिएगा। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं बांग्लादेश की आपको क्या प्लेइंग इलेवन देखने को मिलने वाली है। देखो, और बांग्लादेश की टीम वर्ल्ड कप से ऑलरेडी बाहर हो चुकी है, तो इस मैच के अंदर बांग्लादेश की टीम एक्सपेरिमेंट कर सकती है। जैसे अगर हम बात करें बांग्लादेश की तरफ से जनरली लिटन दास और तंजीद हसन ओपनर आते हैं, तीन नंबर पे नजमुल हुसैन शांतो बैटिंग करने आते हैं। ये तीन प्लेयर हैं इनकी तरफ से टॉप ऑर्डर के बैट्समैन। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो शाकिब अल हसन, मुशफिकुर रहीम, महमदुल्लाह, तौहीद हृदय तक बैटिंग कर लेते हैं। उसके बाद आते हैं मेहंदी हसन मिराज। और बॉलिंग की बात करें तो शोरीफुल इस्लाम, मुस्ताफिजुर रहमान, तास्किन अहमद, तीन बॉलर ये। चौथा बॉलर आपको इनकी तरफ से मेहंदी हसन मिराज देखने को मिलेगा और पांचवा बॉलर आपको इनकी तरफ से शाकिब अल हसन देखने को मिलेगा। हालांकि यही प्लेइंग इलेवन इन्होंने लास्ट मैच के अंदर खिलाई थी। अब अगर इनकी टीम थोड़ा बहुत चेंज करेगी तो देखो यार इस मैच के अंदर हसन महमूद की जगह बन सकती है, और अगर हसन महमूद ये वाला मैच खेलता है तो एक ट्रम्प प्लेयर निकल के आ सकता है। दूसरा, इस मैच के अंदर इनकी टीम तंजीम हसन शाकिब को मौका दे सकती है। इस प्लेयर ने ज़्यादा इंटरनेशनल मैच नहीं खेले हैं, लेकिन अंडर 19 के अंदर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया था। और खासकर अगर इनकी टीम सेकंड इनिंग के अंदर बॉलिंग करे ना, अगर बांग्लादेश सेकंड इनिंग में बॉलिंग करे और तंजीम हसन शाकिब खेले तो ये प्लेयर डिफरेंशियल निकल के आ सकता है। बाकी इनकी तरफ से इन फॉर्म प्लेयर की बात करें, देखो शाकिब उल हसन डिसेंट परफॉर्मेंस दे रहे हैं, उसके बाद मुशफिकुर रहीम भी ठीक ठाक परफॉर्म कर रहे हैं, महमूदुल्लाह भी डिसेंट परफॉर्मेंस दे रहे हैं। उसके बाद मेहंदी हसन मिराज डिसेंट परफॉर्मेंस दे रहे हैं। उसके बाद बॉलिंग की बात करें जिनकी तीन बॉलर है तस्कीन अहमद, मुस्ताफिजुर रहमान और शोरीफुल इस्लाम, ये तीनों प्लेयर किसी मैच में परफॉर्मेंस देते हैं, किसी मैच में परफॉर्मेंस नहीं देते हैं। अब अगर हम इनकी तरफ से डिफरेंशियल प्लेयर की बात करें तो इस मैच के अंदर मेरा सबसे बड़ा ट्रम्प और डिफरेंशियल प्लेयर रहेगा नजमुल हुसैन शांतो। शांतो ऑलमोस्ट हर मैच में फ्लॉप हुआ है, लेकिन श्रीलंका के खिलाफ इसके पास एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है प्रूव करने की। एक तो ये डिफरेंशियल प्लेयर, दूसरा लिटन दास है, तीसरा तौहीद हृदय। ये तीन प्लेयर मेरे डिफरेंशियल प्लेयर आपको देखने को मिलेंगे इस मैच के अंदर। बाकी देखो दोस्तों, हाई चांस है बांग्लादेश की ये प्लेइंग इलेवन देखने को मिलने वाली। फिर भी एक बार फिर से कहूंगा ये टीम अब एक्सपेरिमेंट करेगी, कुछ भी चेंज भी कर सकती है क्योंकि वर्ल्ड कप से तो बाहर हो चुके हैं। तो ऐसे में अगर प्लेइंग इलेवन के अंदर और कोई भी चेंज होगा तो मैं आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। और हाँ यार, अभी तक वीडियो को आपने लाइक नहीं किया है तो प्लीज लाइक कर दो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो।
अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं श्रीलंका की, आपको क्या Playing XI देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों श्रीलंका की तरफ से अगर हम बात करें तो पथुम निशांका, उसके साथ साथ कुशल परेरा या डीमुथ करुणारत्ने में से कोई एक खेलेगा, वो ओपनिंग करने आएगा। डीमुथ करुणारत्ने को दो मैचेस में मौका दिया जा चुका है, वो परफॉर्म नहीं कर पाए हैं, तो ऐसे में पथुम निशांका और कुशल परेरा फिर से ओपनिंग करने आ सकते हैं। तीन नंबर पे कुशल मेंडिस, ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के। मिड ऑर्डर की बात करें तो सदीरा समरविक्रमा, चरित असलांका, धनंजय डी सिल्वा और दुशान हेमंता में से कोई एक खेलेगा। उसके बाद एंजेलो मैथ्यूज और महेश तीक्षणा। और बॉलिंग की बात करें तो दिलशान मदुशनका, दुष्मांता चमीरा, कसून रंजीता, तीन बॉलर ये, चौथा बॉलर महेश तीक्षणा, पांचवा बॉलिंग ऑप्शन धनंजय डी सिल्वा और दुशान हेमंता में से कोई एक, और छठा बॉलिंग ऑप्शन आपको एंजेलो मैथ्यूज इनकी तरफ से देखने को मिल सकता है। हालांकि बांग्लादेश की टीम में कुछ लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, ऐसे में चरित असलांका से भी इनकी टीम इस मैच के अंदर थोड़ी बहुत बॉलिंग करवा सकती है अगर इनको जरूरत हुई तो। अब अगर हम इनकी तरफ से इन फॉर्म प्लेयर की बात करें तो पातुम निशांका का लास्ट मैच छोड़ दो, उससे पहले तीन चार लगातार फिफ्टी लगाई थी, अच्छी फॉर्म में चल रहा है। कुशल मेंडिस भी कमाल की फॉर्म में है, सदीरा समरविक्रमा भी कमाल की फॉर्म में है। उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे दिलशान मदुशनका भी कमाल की फॉर्म में है। यानी अगर हम इनकी तरफ से बात करें तो यहाँ पे देखो पथुम निशंका एक, कुशल मेंडिस दो, उसके बाद सदीरा समरविक्रमा तीन, उसके बाद अगर हम बात करें तो दिलशान मदुशनका चार, ये चार प्लेयर कमाल की फॉर्म में चल रहे हैं। अगर हम यहाँ पे डिफरेंशियल प्लेयर की बात करें तो एक तो कुशल परेरा या डीमुथ करुणारत्ने में से जो भी खेलेगा वो डिफरेंशियल है। उसके बाद चरित असलांका एक ट्रम्प प्लेयर निकल के आ सकता है। उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो दुष्मांता चमीरा, कसून रंजीता और सबसे बड़ा डिफरेंशियल प्लेयर यहाँ पे महेश तीक्षणा निकल के आ सकता है। अब वही बात है ना कि ये प्लेयर फॉर्म में थोड़े कम चल रहे हैं, इसलिए मैच थोड़ा रिस्की भी रहेगा। ऐसे में आपको कैसे एक लॉजिक लगाना, टीम बनानी, हम रिकॉर्ड देखेंगे, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। बाकी देखो दोस्तों अगर इनकी टीम कोई और चेंज करती है तो यहाँ पे दुनित वेलालगे को मौका दे सकती है। दुनित वेलालगे ने एशिया कप के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस किया था, वर्ल्ड कप के अंदर कोई खास परफॉर्मेंस नहीं कर पाया था। बाकी मेरे को और कोई कन नहीं दिख रहा। एक हाँ ये चेंज मैं फिर से बता दूं आपको कि कुशल परेरा की जगह डीमुथ करुणारत्ने खेल सकते हैं। तो भाई वीडियो में आगे बढ़े और प्लेयरों का रिकॉर्ड देखें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अभी तक अगर आपने स्पोर्ट्स बाजी ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर लीजिए। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक मिलेगा, आप लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। स्पोर्ट्स बाजी के ऊपर आप एक रुपए में पच्चीस हजार की लीग खेल सकते हो, जिसका फर्स्ट प्राइज पच्चीस हजार है और आप पच्चीस टीमें भी लगा सकते हो। उसके साथ साथ अगर आप मिनिमम सौ रुपए डिपॉजिट करते हो, एस बाजी कूपन कोड यूज करते हो, तो आपको पच्चीस हजार की एक बाजीगर लीग की फ्री एंट्री भी मिलेगी। उसके साथ साथ अगर आप मिनिमम फर्स्ट टाइम पांच सौ रुपए डिपॉजिट करते हो, S B mega coupon code use करते हो, तो आपको उनतालीस रुपए वाली दो लाख की मेगा लीग के अंदर एक फ्री एंट्री मिलेगी। और स्मॉल लीग भी आप खेल सकते हो, जिसके अंदर यहाँ पे आपको कम कॉम्पिटिशन देखने को मिलता है।
साथ ही वर्ल्ड कप के अंदर आपको स्पोर्ट्स बाजी पे देखने को मिलेगा तीस लाख का लीडर बोर्ड, जिसके अंदर अगर आप फर्स्ट आते हो तो आप जीत सकते हो पांच लाख रुपए, और लीडर बोर्ड के अंदर आप जितना ज्यादा खेलोगे उतनी आपकी अच्छी रैंक आएगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके स्पोर्ट्स बाजी आप डाउनलोड कर लो। साथ ही स्पोर्ट्स बाजी के ऊपर आप स्टेट्स फैंटेसी भी खेल सकते हो और प्लेयर के स्टॉक को भी ट्रेड कर सकते हो, उसके बारे में आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं बांग्लादेश और श्रीलंका की हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में। देखो भाई, दोनों टीमों ने अब तक तिरपन हेड टू हेड मैच खेले हैं, जिसमें से अगर हम बात करें तो नौ मैच बांग्लादेश ने जीते हैं, बयालीस मैच श्रीलंका ने जीते, दो मैच नो रिजल्ट रहे। डेफिनेटली श्रीलंका का पलड़ा यहाँ पे थोड़ा भारी देखने को मिल रहा है, लेकिन हम इतनी कमजोर टीम भी नहीं समझेगी बांग्लादेश को कि ये मैच में टक्कर ना दे सके, यानी वन साइड मैच मेरे हिसाब से नहीं होगा। बांग्लादेश यहाँ पे काफी हद तक टक्कर देगी, हमें तीन चार पांच प्लेयर बांग्लादेश के भी लेके चलने पड़ेंगे अपनी टीम के अंदर। बाकी हेड टू हेड रिकॉर्ड के बेसिस पे डेफिनेटली यहाँ पे श्रीलंका का पलड़ा थोड़ा भारी देखने को मिलता है। अब देखो दोस्तों, अगर हम बात करें बांग्लादेश के प्लेयरों के रिकॉर्ड के बारे में, सबसे पहला नाम है Tanzid Hasan, lefty batsman, opening करने आता है। श्रीलंका के खिलाफ एक मैच खेला जिसके अंदर जीरो रन बनाए हैं। वर्ल्ड कप की अगर हम बात करें तो अब तक एक मैच में इक्यावन रन बनाए थे इंडिया के खिलाफ, उसके अलावा हर मैच में फ्लॉप रहा है। महेश तीक्षणा ने एक बार आउट किया है। और दूसरा सबसे बड़ा खतरा रह सकता है left arm fast medium pacer Dilshan Madushanka का। उसके बाद देखो दोस्तों, अगर हम बात करें तो हमारे पास यहाँ पे बांग्लादेश की तरफ से है Liton Das, righty batsman, opening करने आता है। वर्ल्ड कप की बात करें तो लास्ट मैच में पैंतालीस रन बनाए थे, उससे पहले तीन, बाईस, छियासठ, जीरो, छिहत्तर, तेरह, एक मैच में छिहत्तर रन है, एक मैच में छियासठ रन है, एक मैच में पैंतालीस रन है, यानी सात में से तीन मैच के अंदर डिसेंट परफॉर्मेंस है। कुछ मैचों के अंदर फ्लॉप भी हुआ है, इस वजह से सिलेक्शन थोड़ा कम रहेगा। ग्रैंड लीग के अंदर मौका दिया जा सकता है। हालांकि left arm fast medium pacer Dilshan Madushanka से थोड़ा खतरा रह सकता है। उसके बाद हमारे पास देखो दोस्तों, इनकी तरफ से नजमुल हुसैन शांतो, लेफ्टी बैट्समैन है, तीन नंबर बैटिंग करने आता है। वर्ल्ड कप की बात करें तो पहले मैच में उनसठ रन बनाए थे, उसके बाद लगातार हर मैच में फ्लॉप रहा है। इसको भी दिलशान मदुशनाका से खतरा रह सकता है। दूसरा खतरा महेश तीक्षणा से रह सकता है, जो कि एक right arm off break spinner है। लेकिन एक बात बता दूं, एशिया कप का जो मैच था ना, सुपर फोर का मैच था शायद, उस मैच के अंदर नजमुल हुसैन शांतो ने श्रीलंका के खिलाफ बयासी या उनासी रनों की एक शानदार पारी खेली। उस मैच में फैंटेसी के अंदर प्लेयर वाइस कैप्टन बन के निकला था। और वर्ल्ड कप के अंदर एक मैच में उनसठ रन बनाए, बाकी सारे मैचों में फ्लॉप है, तो सिलेक्शन ना के बराबर होगा। आपके लिए out of the box differential player निकल के आ सकता है। उसके बाद देखो दोस्तों, हमारे पास यहाँ पे है Mushfiqur Rahim, right handed batsman है, चार नंबर बैटिंग करने आ सकता है, विकेट कीपिंग कर सकता है। श्रीलंका के खिलाफ तैंतीस मैचों में एक हज़ार बासठ रन है, तैंतीस पॉइंट दो की एवरेज, तैंतीस पॉइंट दो की एवरेज काफी कमाल की है। वर्ल्ड कप की बात करें तो लास्ट मैच में पांच रन, उससे पहले एक रन, आठ रन, अड़तीस रन, छियासठ रन, इक्यावन रन, दो रन। देखो अगर हम बात करें तो लास्ट के तीन मैच से तो फ्लॉप है, लेकिन उससे पहले लगातार तीन मैचों में अच्छा परफॉर्मेंस था। और यहाँ पे श्रीलंका के खिलाफ एवरेज भी तैंतीस पॉइंट दो की है, तो आप इस प्लेयर के ऊपर थोड़ा ध्यान दे सकते हैं।
उसके बाद हमारे पास है महमदुल्ला बांग्लादेश की तरफ से, राइट हैंडेड बैट्समैन है, पांच नंबर बैटिंग करने आता है। श्रीलंका के खिलाफ सत्ताईस मैचों में पाँच सौ सत्तर रन है, चौबीस की एवरेज से। वर्ल्ड कप की बात करें तो लास्ट मैच में छप्पन रन बनाए थे, उससे पहले बीस, उससे पहले एक सौ ग्यारह, छियालीस, इकतालीस। अब तक जितने मैच खेले ना, चार पांच मैच, उनके अंदर लोवेस्ट स्कोर इस प्लेयर का बीस है। बाकी एक मैच में एक सौ ग्यारह रन बना के out of the box VC बना था फैंटेसी के अंदर। दुनित वेलालागे ने एक बार आउट किया, लेकिन वेलालागे ये मैच खेलेगा नहीं खेलेगा वो पता नहीं है। ये प्लेयर आपके लिए सेफ ऑप्शन है, चाहो तो इसको आप स्मॉल लीग की टीम में भी रख सकते हो। उसके बाद देखो दोस्तों हमारे पास बांग्लादेश की तरफ से Shakib Al Hasan, lefty batsman, left arm orthodox spinner है। श्रीलंका के खिलाफ पच्चीस मैचों में छह सौ चौंतीस रन है, सत्ताईस पॉइंट दो की एवरेज से और बीस विकेट है। देखो सत्ताईस पॉइंट दो की बैटिंग से एवरेज और बीस विकेट भी है, तो ड्रीम टीम में आने के तो हाई चांस है इस प्लेयर के। अगर हम वर्ल्ड कप की बात करें तो लास्ट मैच में तिरालीस रन जीरो विकेट, उससे पहले एक विकेट पांच रन, उससे पहले एक रन एक विकेट, उससे पहले चालीस रन एक विकेट, एक विकेट एक रन, तीन विकेट चौदह रन। ऑलमोस्ट हर मैच के अंदर ड्रीम टीम में आया है। ये प्लेयर को आपको टीम में भी रखना, स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम में, और यहाँ पे सेफ कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का भी ऑप्शन है, क्योंकि आठ दस ओवर की बॉलिंग भी करेगा और बैटिंग भी करने आने वाला है। उसके बाद देखो दोस्तों हमारे पास बांग्लादेश की तरफ से Mehidy Hasan Miraz, right handed batsman, off break bowling कर लेता है। श्रीलंका के खिलाफ तेरह मैचों में एक सौ सत्तावन रन, पंद्रह पॉइंट सात की एवरेज और सोलह विकेट। देखो तेरह मैचों में सोलह विकेट यानी एक विकेट पर मैच का तो एवरेज है, और पंद्रह बीस रन बनाता तो भी ड्रीम टीम में आ सकता है। वर्ल्ड कप की बात करें तो लास्ट मैच में पच्चीस रन बनाए और तीन विकेट लिए थे, और लास्ट मैच में इनकी टीम ने पाकिस्तान के खिलाफ मैच खेला था, उसके अंदर ये प्लेयर फैंटेसी के अंदर कप्तान बना था और किसी ने भी कप्तान का ऑप्शन नहीं दिया था। मैंने आपको टेलीग्राम पे क्लियरली मेहंदी हसन मिराज का कैप्टनसी का ऑप्शन दिया था। उससे पहले इसने एक मैच में पैंतीस रन बनाए, कोई विकेट नहीं लिया। उससे पहले ग्यारह रन एक विकेट, उससे पहले तीन रन दो विकेट, तीस रन जीरो विकेट, आठ रन जीरो विकेट और तीन विकेट सत्तावन रन। ऑलमोस्ट हर मैच के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा, जिसको हमें टीम में भी रखना है, और ये भी आपके लिए एक सेफ कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन। तो भाइयों वीडियो में आगे बढ़े और, और प्लेयरों का रिकॉर्ड देखें, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि स्पोर्ट्स बाजी के ऊपर आप खेल सकते हो स्टेट्स फैंटेसी, जिसके अंदर आपको कुछ क्वेश्चन देखने को मिलते हैं और उन क्वेश्चन पे आप ट्रू और फॉल्स में अपने ओपिनियन क्रिएट करके पैसे कमा सकते हो। जैसे कि यहाँ पे एक क्वेश्चन है कि क्या बांग्लादेश ये मैच जीतेगी श्रीलंका से, ट्रू और फॉल्स का ऑप्शन है। अगर आपको लगता है बांग्लादेश जीतेगी तो आप ट्रू पे ट्रेड कर लीजिएगा, अगर आपको लगता है बांग्लादेश नहीं जीतेगी तो आप फॉल्स पे ट्रेड कर सकते हो। लेकिन एक चीज याद रखना, जब आपका प्रॉफिट होने लगे ना तब एग्जिट याद से ले लीजिएगा, एंड तक वेट मत कीजिएगा, एंड में कुछ भी हो जाता है मैच। उसके साथ साथ आपको एक और क्वेश्चन देखने को मिलता है कि क्या जो टीम पहले बैटिंग करेगी वो पचास ओवर में दो सौ तिरासी से ज़्यादा रन बनाएगी या कम रन बनाएगी। अगर आपको लगता है दो सौ तिरासी ज़्यादा रन बनाएगी तो अबो पे ट्रेड कीजिएगा, अगर आपको लगता है दो सौ पचासी से कम रन बनाएगी तो आप बिलो पे ट्रेड कर सकते हो। और ऐसे ही आपको लाइव मैच के अंदर अलग अलग क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, उनके ऊपर आप ट्रू और फॉल्स में अपने ओपिनियन ट्रेड करके पैसे कमा सकते हो। और यहाँ पे आप लाइव मैच के अंदर अल्टीमेट टाइम ट्रेड ले सकते हो। लेकिन एक चीज याद रखिएगा, प्रॉफिट होने लगे तब एग्जिट याद से ले लीजिए।
तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करो, स्पोर्ट्स बाजी ऐप डाउनलोड करो, खेलना स्टार्ट करो। उसके बाद देखो दोस्तों हमारे पास बांग्लादेश की तरफ से तौहीद हृदोय राइट हैंडेड बैट्समैन है। श्रीलंका के खिलाफ दो मैचों में 102 रन है, इक्यावन की एवरेज से। दो मैचों में 102 रन है, एक मैच के अंदर तो कमाल की एक सत्तर रनों की पारी भी खेली थी इस प्लेयर ने। लास्ट मैच के अंदर सात रन बनाए थे, तीक्षणा ने एक बार आउट किया है, लेकिन ये प्लेयर का सिलेक्शन बहुत ही ज्यादा कम रहेगा तौहीद हृदोय का। वैसे भी सात आठ नंबर बैटिंग करने आता है, आपके लिए out of the box differential player निकल के आ सकता है। चाहो तो इस प्लेयर के ऊपर ग्रैंड लीग के अंदर रिस्क ले सकते हो, अगर खासकर यहाँ पे बांग्लादेश की टीम सेकंड इनिंग के अंदर बैटिंग करे। उसके बाद देखो दोस्तों हमारे पास बांग्लादेश की तरफ से Taskin Ahmed right arm fast medium pacer है। श्रीलंका के खिलाफ नौ मैचों में चौदह विकेट है, एक पॉइंट चार विकेट पर मैच का एवरेज है। वर्ल्ड कप की बात करें तो लास्ट मैच में विकेट लेस था, उससे पहले दो विकेट, उससे पहले कई सारे मैच खेले नहीं थे। तो अगर प्लेयर अच्छा है, इंजरी से वापस आया है, लेकिन अगर हम बात करें तो इंपॉर्टेंट रह सकता है, बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकता है और यहाँ पे काफी अच्छे रिकॉर्ड भी कैरी करता है श्रीलंका के खिलाफ, तो आपके लिए क्रूशियल रह सकता है। उसके बाद हमारे पास है Shoriful Islam, left arm fast medium pacer है। श्रीलंका के खिलाफ चार मैचों में पांच विकेट है। वर्ल्ड कप की बात करें तो लास्ट मैच में जीरो विकेट, उससे पहले दो विकेट, एक wicket, zero wicket, zero wicket, तीन विकेट, दो विकेट। कुछ मैचों में विकेट निकाले, कुछ मैचों में विकेट नहीं निकाले, लेकिन अगर यहाँ पे पहले बॉलिंग करे ना बांग्लादेश की टीम, तो ऐसे में ये प्लेयर डेथ ओवर में बॉलिंग करने आ सकता है, इंपॉर्टेंट रह सकता है। उसके बाद हमारे पास बांग्लादेश की तरफ से है Mustafizur Rahman, left arm fast medium pacer. Sri Lanka के खिलाफ तेरह मैचों में इक्कीस विकेट है, यानी एक पॉइंट सात विकेट पर मैच का एवरेज है। वर्ल्ड कप के अंदर बात करें तो लास्ट मैच में जीरो विकेट, उससे पहले दो wicket, zero wicket, zero wicket, एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, एक दो मैचेस में विकेट निकाले हैं। लेकिन अगर बांग्लादेश पहले बॉलिंग करे ये प्लेयर भी काफी इंपॉर्टेंट निकल के आ सकता है। हालांकि देखो दोस्तों अगर इनकी टीम कुछ और प्लेयरों को मौका देगी तो हसन महमूद को मौका दे सकती है। हसन महमूद ने श्रीलंका के खिलाफ एक मैच में तीन विकेट निकाले हुए हैं। अगर हसन महमूद खेलता है तो डिफरेंशियल रह सकता है। आपको पता है सिलेक्शन ऑलरेडी कम होगा और बहुत कम बंदे सेलेक्ट करेंगे, और दिल्ली की पिच के ऊपर हसन महमूद जैसे बॉलर चल सकते हैं। बाकी यहाँ पे तंजीम हसन शाकिब है, right arm fast medium pacer है, ये पावर प्ले में बॉलिंग करने आएगा खेलेगा तो। Nasum Ahmed left arm orthodox spinner है। बाकी स्पिनर का मेरे को ज़्यादा काम लग नहीं रहा दिल्ली की पिच के ऊपर। यहाँ पे हसन महमूद को इनकी टीम मौका दे सकती है इस मैच के अंदर अगर चाहेगी। ये आपको बांग्लादेश के सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं श्रीलंका के प्लेयरों के रिकॉर्ड के बारे में। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं ये प्लेइंग इलेवन मान के चला हूं श्रीलंका की, तो मैं इन्हीं सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखूंगा। सबसे पहले अगर हम बात करें तो हमारे पास है Pathum Nissanka, right batsman opening करने आते हैं। बांग्लादेश के खिलाफ दो मैचों में बारह रन है, छह की एवरेज से। वर्ल्ड कप की बात करें तो लास्ट मैच में जीरो, उससे पहले छियालीस, सत्तर, चौवन, इकसठ, इकतालीस, जीरो। देखो पहले मैच में जीरो था और लास्ट मैच में जीरो था, उससे पहले पांच मैचों में ड्रीम टीम में आया है, जिसमें से चार फिफ्टी भी है इस प्लेयर की। हालांकि इसको शोरीफुल इस्लाम ने दो बार आउट किया, तस्कीन अहमद ने एक बार आउट किया, शाकिब अल हसन ने एक बार आउट किया और मुस्ताफिजुर रहमान ने एक बार आउट किया। देखो यार वर्ल्ड कप के अंदर अच्छी फॉर्म में चल रहा है, सेफ टीम में हम रख सकते हैं स्मॉल लीग की। ग्रैंड लीग के अंदर आप रिस्क लो ना लो आपकी चॉइस रहेगी।
उसके बाद अगर हम बात करें तो हमारे पास है Kusal Perera, lefty batsman opening करने आता है। बांग्लादेश के खिलाफ पंद्रह मैचों में छह सौ नौ रन है, तिरालीस पॉइंट पांच की एवरेज से। देखो कुशल परेरा ने लास्ट वाला मैच नहीं खेला है। कुशल परेरा एक ऐसा धाकड़ प्लेयर है, जब ये मारता है ना तो जैसे फखर जमान मारता है ना उसी स्पीड से ही मारता है। और यहाँ पे तिरालीस पॉइंट पांच की एवरेज है बांग्लादेश के खिलाफ पंद्रह मैचों के अंदर। तो रिकॉर्ड तो अच्छे हैं, खेलेगा तो डिफरेंशियल है। वर्ल्ड कप के अंदर अब तक बात करें तो एक मैच में अठहत्तर रन है, बाकी सारे मैचों में फ्लॉप है। मेहंदी हसन मिराज ने दो बार आउट किया है, शोरीफुल इस्लाम ने दो बार आउट किया है और मुस्तफिजुर रहमान ने एक बार आउट किया। अगर खेलता तो जीएल का एक ट्रंप निकल के आ सकता। उसके बाद अगर हम बात करें तो हमारे पास है डीमुथ करुणारत्ने, लेफ्टी बैट्समैन ओपनिंग करने आता है। बांग्लादेश के खिलाफ पांच मैचों में बयासी रन, सोलह पॉइंट चार की एवरेज है। वर्ल्ड कप के अंदर अब तक कोई खास परफॉर्मेंस है नहीं। मेहंदी हसन मिराज, तस्कीन अहमद ने एक एक बार आउट किया है, पर बाकी अगर खेले तो हम टीम में रख सकते हैं क्योंकि ये भी डिफरेंशियल रहेगा। उसके बाद हमारे पास है कुशल मेंडिस, राइटी बैट्समैन, तीन नंबर बैटिंग करने आता है, विकेट कीपर है, कप्तान भी है श्रीलंका की टीम का। बांग्लादेश के खिलाफ चौदह मैचों में चार सौ इकसठ रन है, पैंतीस पॉइंट पांच की एवरेज से। वर्ल्ड कप की बात करें तो लास्ट मैच में एक रन, उससे पहले उनतालीस, ग्यारह, ग्यारह, नौ, एक सौ बाईस, छिहत्तर। डिसेंट फॉर्म है, एक सेंचुरी है, इस ग्राउंड के ऊपर छिहत्तर रन भी बनाए हुए हैं। हालांकि शाकिब अल हसन ने दो बार आउट किया, मुस्तफिजुर रहमान ने दो बार आउट किया, तस्कीन अहमद ने दो बार आउट किया और मेहंदी हसन मिराज ने दो बार आउट किया है। मैचअप तो इसके तकड़े हमें टीम में तो रखना पड़ेगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी हम देंगे या नहीं देंगे वो हम आगे देखेंगे। बाकी ये विकेट कीपिंग से भी पॉइंट दे सकता है तो ड्रीम टीम में तो आ सकता है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा Sadeera Samarawickrama, right handed batsman है, चार नंबर बैटिंग करने आता है। बांग्लादेश के खिलाफ दो मैचों में एक सौ सैंतालीस रन, तिहत्तर पॉइंट पांच की एवरेज। देखो दो मैचों में एक सौ सैंतालीस रन और तिहत्तर पॉइंट पांच की एवरेज सदीरा समरविक्रमा की। वर्ल्ड कप की बात करें तो लास्ट मैच में जीरो, उससे पहले छत्तीस, पैंसठ, इक्यानवे, आठ, एक सौ आठ, तेईस कमाल की फॉर्म में है। तस्कीन अहमद ने एक बार आउट किया है। देखो ये प्लेयर सेफ तो है, टीम में तो रखना पड़ेगा, बाकी out of the box captaincy का भी ऑप्शन निकल के आ सकता है क्योंकि तिहत्तर पॉइंट पांच की एवरेज। उसके बाद अगर हम बात करें तो हमारे पास है Charith Asalanka, lefty batsman, off break bowling कर लेता है कभी कभी, पांच नंबर की बैटिंग करने आता है। बांग्लादेश के खिलाफ दो मैचों में बहत्तर रन और बहत्तर की एवरेज है। वर्ल्ड कप के अंदर पहले मैच में इसी ग्राउंड के ऊपर 79 रन बनाए थे, उसके बाद एक मैच में चौवालीस रन बनाए थे, यानी दो ही मैचों के अंदर परफॉर्मेंस है, लेकिन इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में 79 रन बनाए हुए हैं इस प्लेयर ने। अगर हम बात करें तो तस्कीन अहमद ने एक बार आउट किया इस प्लेयर। उसके बाद हमारे पास है धनंजय डी सिल्वा, लास्ट वाला मैच तो खेले नहीं थे। बांग्लादेश के खिलाफ आठ मैचों में सौ रन, सोलह पॉइंट सात की एवरेज और आठ विकेट है, एक विकेट पर मैच का एवरेज है। अगर एक विकेट लेता और बीस बाईस रन बनाता तो ड्रीम टीम में आ सकता, बाकी खेलेगा नहीं खेलेगा उसकी गारंटी नहीं है। उसके बाद हमारे पास है Angelo Mathews, right handed batsman, right arm medium pacer है। बांग्लादेश के खिलाफ ग्यारह मैचों में चार सौ छह रन, सड़सठ पॉइंट सात की एवरेज और आठ विकेट। देखो एंजेलो मैथ्यूज की जो एवरेज है ना वो बांग्लादेश के खिलाफ काफी कमाल की एवरेज है।
ठीक है, अगर हम वर्ल्ड कप की बात करें तो पहले मैच में दो विकेट लिए थे, उसके बाद दोनों मैचों में फ्लॉप हुआ है। ये प्लेयर भी आपके लिए डिफरेंशियल है क्योंकि लास्ट के दो मैचों में फ्लॉप हो रखा है, बंदे लेंगे नहीं, लेकिन बांग्लादेश के खिलाफ सड़सठ की तो एवरेज है और आठ विकेट भी है, तो क्रूशियल निकल के आ सकता है। उसके बाद हमारे पास है Maheesh Theekshana, right arm off break spinner है। बांग्लादेश के खिलाफ दो मैचों में पांच विकेट है। वर्ल्ड कप के अंदर अब तक कोई खास परफॉर्मेंस है नहीं, लेकिन बांग्लादेश के खिलाफ अगर आप बोलो तो दो पॉइंट एक विकेट पर मैच का एवरेज, तो यहाँ पे आप इसको भी डिफरेंशियल मान सकते हो। उसके बाद हमारे पास श्रीलंका की तरफ से Dushmantha Chameera, right arm fast medium pacer है। बांग्लादेश के खिलाफ पांच मैचों में तेरह विकेट है। वर्ल्ड कप के अंदर लास्ट मैच में एक विकेट लिया था, उससे पहले जीरो विकेट, उससे पहले तीन विकेट। देखो डिसेंट फॉर्म है, टीम में रखा जा सकता है। उसके बाद अगर हम बात करें तो Kasun Rajitha, right arm fast medium pacer, Bangladesh के खिलाफ तीन मैचों में दो विकेट है। वर्ल्ड कप के अंदर हम बात करें तो लास्ट मैच में जीरो विकेट, उससे पहले एक विकेट, दो विकेट, चार विकेट। लास्ट मैच को छोड़ दो, उससे पहले अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला था। उसके बाद हमारे पास है Dilshan Madushanka, left arm fast medium pacer है। वर्ल्ड कप के अंदर एक मैच छोड़ दो, हर मैच के अंदर विकेट निकाले और लास्ट मैच में तो पांच विकेट निकाल के फैंटेसी के अंदर वाइस कैप्टन वाले पॉइंट भी दिए रहे इंडिया के खिलाफ। काफी अच्छी फॉर्म में चल रहा है, टीम में रखा जा सकता है। उसके बाद देखो दोस्तों कुछ और प्लेयर है, दुनित वेलालागे खेलता है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है। बांग्लादेश के खिलाफ दो मैचों में दो विकेट है। बाकी तो मेरे को कोई और खेलता हो दिख नहीं रहा। हेमंता खेलता तो लेग ब्रेक स्पिन बॉलिंग करेगा। अब स्पिनरों को कितनी मदद मिलती है वो देखने वाली बात रहेगी यहाँ पे। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं टीम्स की। सबसे पहले मैंने स्पोर्ट्स बाजी की स्मॉल लीग की टीम बनाई, जिसके अंदर विकेट कीपर में लिया सदीरा समरविक्रमा और कुशल मेंडिस, बैटिंग में लिया पथुम निशांका और महमूदुल्लाह, ऑलराउंडर में लिया है शाकिब अल हसन और मेहंदी हसन मिराज, और बॉलिंग में लिया है दिलशान मदुशनाका, दुष्मांता चमीरा, तस्कीन अहमद और महेश तीक्षणा। ये दस प्लेयर है। ग्यारह प्लेयर आप एंजेलो मैथ्यूज, कसून रंजीता, लिटन दास और मुशफिकुर रहीम में से किसी को ले सकते हो। चाहो तो यहाँ पे मुशफिकुर रहीम ले लो, चाहो यहाँ पे एंजेलो मैथ्यूज ले लो, चाहो यहाँ पे कसून रंजीता ले लो, या फिर अगर आप चाहो तो यहाँ पे आप ले सकते हो लिटन दास को। अब एक चीज़ बता दूं, अगर आप तीक्षणा पे ज़्यादा ट्रस्ट ना दिखाओ तो यहाँ पे आप तीक्षणा की जगह भी एंजेलो मैथ्यूज ले सकते हो। ये स्पोर्ट्स बाजी की स्मॉल लीग की टीम है, टीम है जो आप दो मेंबर तीन मेंबर कॉन्टेस्ट में खेल सकते हो कम कॉम्पिटिशन में। वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करो, स्पोर्ट्स बाजी ऐप याद से डाउनलोड कर लेना। स्मॉल लीग खेलने के लिए बेस्ट ऐप है स्पोर्ट्स बाजी। एक चीज और ध्यान रखना, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करें तो शाकिब अल हसन, कुशल मेंडिस, मेहंदी हसन मिराज और दिलशान मदुशनाका सेफ कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन है। मैंने यहाँ पे कप्तान शाकिब को बनाया, वाइस कप्तान मैं कुशल मेंडिस को बनाया है। आप चाहो तो मेहंदी हसन मिराज और दिलशान मदुशनाका के बीच में भी शिफ्ट कर सकते हो। हाँ, स्पोर्ट्स बाजी याद से डाउनलोड करना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक। अब मैं आपको मेरी मेगा ग्रैंड लीग की टीम दिखा देता हूँ। ये है मेगा ग्रैंड लीग की टीम नंबर वन फुल रिस्क की श्रीलंका के फेवर में। विकेट कीपर में कुशल मेंडिस और सदीरा समरविक्रमा, बैटिंग के अंदर पथुम निशांका, डीमुथ करुणारत्ने और तोहिद हृदोय, ऑलराउंडर में शाकिब अल हसन और मेहंदी हसन मिराज और बॉलिंग में दिलशान मदुशनाका, महेश तीक्षणा, कसून रंजीता और दुष्मांता चमीरा, कप्तान मेंडिस, वाइस कप्तान पथुम निशांका। अगर डीमुथ करुणारत्ने ना खेले तो कुशल परेरा ले सकते। ये रिस्की ओनली श्रीलंका के फेवर में। अब एक ग्रैंड लीग की टीम और दिखा देता हूँ जो बैलेंस सी है। कुशल मेंडिस और सदीरा समरविक्रमा विकेट कीपर में, बैटिंग में नजमुल हुसैन शांतो और चरित असलंका, ऑलराउंडर में शाकिब अल हसन और मेहंदी हसन मिराज और बॉलिंग में दिलशान मदुशनाका, महेश तीक्षणा, दुष्मांता चमीरा, शोरीफुल इस्लाम और तस्कीन अहमद, कप्तान बनाया शाकिब को, वाइस कप्तान बनाया नजमुल हुसैन शांतो को। यहाँ पे एक चेंज कर सकते हो, चरित असलंका की जगह यहाँ पे आप या तीक्षणा की जगह यहाँ पे आप एंजेलो मैथ्यूज को मौका दे सकते हो। मेरे को लग रहा है एंजेलो मैथ्यूज इस मैच में ट्रंप निकल के आ सकते हैं। तो ये मेरी तरफ से प्रेडिक्शन थी, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी, लाइक कर दो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। धन्यवाद।